नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से मेरे चैनल N.P Group में। तो दोस्तों देखिए, Jewar airport की एक लेटेस्ट खबर को लेकर के हाजिर हुआ हूं दोस्तों, और इसमें जेवर एयरपोर्ट के मुआवजे को लेकर के कुछ जानकारी दी गई है दोस्तों। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए, इसमें मुआवजे के ऊपर कुछ तैयारियां चल रही हैं जिसकी मैं आपको इसमें जानकारी बताऊंगा। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ। जेवर एयरपोर्ट के लिए मुआवजे की तैयारियों में जुटा प्रशासन। दोस्तों जेवर एयरपोर्ट की जो मुआवजे की तैयारियां उसमें प्रशासन जुट गया है और तैयारियां बहुत ज़ोर से चल रही हैं दोस्तों। तो इसमें जानकारी लेते हैं कि दोस्तों किस किस गांव में मुआवजे की सबसे पहले तैयारियां चल रही हैं, तो आप इस वीडियो को देखते रहिए। जिला प्रशासन जेवर एयरपोर्ट के मुआवजे वितरण की तैयारियों में जुट गया है। इसी क्रम में बृहस्पतिवार को उप जिलाधिकारी जेवर प्रसून द्विवेदी और प्रभारी Jewar airport deputy collector Abhay Kumar Singh ने गांव रन्हेरा और पारोही का निरीक्षण कर मुआवजे व अवार्ड की तैयारियों का जायजा लिया। रन्हेरा और पारोही में अवार्ड सबसे पहले होना है, इसलिए दोनों अधिकारियों ने इन्हीं दोनों गांवों का निरीक्षण कर वहां चल रही तैयारियों का जायजा लिया और अधीनस्थ अधिकारियों और कर्मचारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। बता दें कि अंतर्राष्ट्रीय ग्रीनफील्ड जेवर एयरपोर्ट के लिए बारह सौ उनतालीस हेक्टेयर भूमि का अधिग्रहण होना है। इसके लिए भूमि अधिग्रहण की कार्रवाई चल रही है। प्रशासन द्वारा एयरपोर्ट का कार्य तेज गति से मुआवजा वितरण और शिलान्यास की तरफ बढ़ रहा है। तो दोस्तों ये जानकारी थी जेवर एयरपोर्ट की। और देखिए इसमें रन्हेरा और पारोही गांव में सबसे पहले अवार्ड होने वाला है, इसलिए दोनों इन्हीं दोनों गांव में ज़्यादा सबसे पहले निरीक्षण किया जा रहा है दोस्तों। और सबसे पहले इसी में मुआवजे की जो तैयारियां चल रही हैं बांटने की। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद दोस्तों।